Corona virus का कहर दुनिया भर में तेजी से बढ़ता जा रहा है। इसके सबसे ज्यादा असर दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका पर देखने को मिल रहा है। इसी बीच अमेरिका के राष्ट्रपति Donald Trump ने कहा कि अमेरिका कोरोना वायरस संक्रमण की वैक्सीन बनाने के बेहद करीब है। इस बात की जानकारी उन्होंने मीडिया से हुई बातचीत में दी है। ट्रंप ने कहा कि हम वैक्सीन के बेहद करीब हैं। हमारे पास इस पर काम करने वाले बेहद कमाल के शानदार दिमाग वाले लोग हैं। उन्होंने आगे कहा, दुर्भाग्य से हम टेस्टिंग के बहुत करीब नहीं हैं, क्योंकि जब परीक्षण शुरू होता है तो इसमें कुछ समय लगता है, लेकिन हम इसे पूरा कर लेंगे। अमेरिकी सरकार के शीर्ष top infection disease expert doctor Anthony Fauci ने पहले कहा था कि व्यापक रूप से इस्तेमाल के लिए एक वैक्सीन को तैयार होने में 12 से 18 महीने लगेंगे। इसके बाद ट्रंप और वाइस प्रेसिडेंट माइक पेंस ने कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ अमेरिकी लड़ाई में डेटा के माध्यम से प्रगति के संकेत मिले हैं। पेंस ने आगे कहा कि New York metro area, New Jersey, Connecticut, Detroit और न्यू ऑरलियंस सहित प्रमुख वायरस हॉटस्पॉट में भी महामारी की चरम सीमा पार होती दिखाई दे रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.